नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं S B T seven nine zero. दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं कि अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हो गए हैं, आपके चेहरे पे black spot's हैं या फिर झइयाँ हो गई हैं या फिर आपके आंखों के नीचे जो है डार्क सर्कल्स हो गए हैं, काले दाग हो गए हैं, तो वहाँ पे आप कौन से क्रीम का प्रयोग करें जिससे आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सके, क्रीम सस्ता भी हो और अच्छा काम भी करे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं betnovate c के बारे में कि अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो इसके प्रयोग से आपको कैसा रिजल्ट मिलेगा, कैसे इसका प्रयोग करना है, कौन कौन लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी स्किन पे जो है मुहासे निकल रहे हैं या फिर आपके आंखों के नीचे काले धब्बे हो गए हैं या फिर आपके चेहरे पे जो, जो काले निशान हो गए हैं, इस तरीके की समस्या अगर आपको हो गई है और या फिर आपकी स्किन जो है काफ़ी ज़्यादा ड्राई रहती है, वो जो स्किन की परत है वो छूटती रहती है, तो वहाँ पे अगर आप betnovate c cream का प्रयोग करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों ये क्रीम आपको सभी मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध मिल जाएगी और सभी जो है मार्केट में उपलब्ध मिल जाएगी। तो आप कहीं से भी किसी भी मेडिकल स्टोर से इस क्रीम को खरीद सकते हैं, इसका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों इसकी एमआरपी जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, चौवन रुपये में इसे आप यानी fifty five, fifty four rupees में इसको आप किसी भी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं, इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके प्रयोग से आपको कोई साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि जो अदर क्रीम आते हैं जिसकी स्किन शाइन हो गया, मेलामेट हो गया, स्किन लाइट हो गया, उसके प्रयोग से आपके बॉडी के ऊपर साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आप betnovate c cream का प्रयोग करते हैं तो इसके प्रयोग से आपके बॉडी के ऊपर या फिर आपके स्किन के ऊपर कोई साइड, साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। आप जब तक चाहें तब तक इस क्रीम का प्रयोग करें, जब चाहें तो इस क्रीम का प्रयोग करना बंद कर सकते हैं। दोस्तों जनरली क्या होता है कि जो ठंडी के दिनों में लोगों को अक्सर ये प्रॉब्लम हो जाती है कि उनके चेहरे पर दाने आ जाते हैं या फिर उनके चेहरे पर खुजलाहट होने लगती है या फिर उनके चेहरे की पे झुर्रियाँ निकलने लगती हैं, यानी जो स्किन है वो छूटने लगती है वाइट वाइट कलर की। तो वहाँ पे अगर betnovate c cream का प्रयोग किया जाता है तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। फिर बॉडी पार्ट में कहीं पे भी अगर आपको खुजलाहट हो रही है हल्के फुल्के या दाने निकल रहे हैं या फिर वहाँ की स्किन जो है निकल रही है, तो वहाँ पे भी अगर आप betnovate c cream का प्रयोग करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसे जो कंपनी मैन्युफैक्चर करती है उसका नाम है G S K. G S K company manufacture करती है। इसका प्रयोग महिलाएं पुरुष दोनों लोग कर सकते हैं। इसमें एज की कोई बाउंडेशन नहीं है। अगर आपकी एज जो है आठ से दस साल की है तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं या फिर चालीस से पचास साल के तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। दिखाते हैं दोस्तों इसका ऑइंटमेंट कैसे दिखता है, तो आप देख लीजिए ऑइंटमेंट इसका ये कुछ इस तरीके से इसका ऑइंटमेंट होता है और ये निकलता है ये वाइट कलर का, ये वाइट कलर का निकलता है। इसको आपको लगाना है। लगाने की विधि आपको बता दें, अगर आप चाहें तो दिन में भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन दिन में प्रयोग ना करें, केवल रात में ही प्रयोग करें। जब आपको सोना हो तब आप बेटनोवेट एन क्रीम को अपने चेहरे पे अच्छे तरीके से लगा लें और सुबह उठ के आप कीटोकोनाजोल साबुन ले लीजिए, कीटोकोनाजोल फार्मूले का, और उसी से अपने चेहरे को अच्छे तरीके से धुल लीजिए। और उसके बाद में दिन में भी चाहें तो आप लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप रात में लगाते हैं तो रात में इसका रिजल्ट जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है।
एक से डेढ़ महीने तक आप लगातार इस क्रीम का प्रयोग कर सकते हैं, उसके बाद में इसका प्रयोग बंद कर सकते हैं। तो I hope कि आपको betnovate c के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी और अगर कोई जानकारी छूट गई हो जो हमने आपके साथ में ना प्रोवाइड की हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप अपना ख्याल रखिएगा।